Nature यानी कि कुदरत जितना सुंदर है उतना ही ज़्यादा खतरनाक भी। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है पेड़ यानी कि ट्रीज़। सिर्फ जिनके कारण इस धरती पर जीवन बसा है, वहीं इस धरती पर कुछ ऐसे भी पेड़ हैं जो खुद ही किसी भी मनुष्य की जान ले सकते हो। यह पेड़ इतने खतरनाक है कि अगर कोई व्यक्ति इन पेड़ों के नीचे कुछ देर खड़ा भी हो जाएगा तब भी शायद उसकी जान जा सकती है। आज इस वीडियो में हम इस धरती के 5 सबसे खतरनाक पेड़ों के बारे में आपको बताने वाले हैं। नंबर 5, Possumwood. इस पेड़ की ऊंचाई तकरीबन तकरीबन 130 फीट तक की होती है। यह पेड़ पूरी तरह से हर हिस्से से यह दर्शाता है कि जैसे वह सिर्फ इंसानों की जान लेने के लिए ही बना है। इस पेड़ के तने पर हर जगह कांटे भरे होते हैं, जो शायद यही कहता है कि इस पेड़ से दूर रहो। इस पेड़ के तने को अगर कोई स्क्रैच भी करता है तो अचानक से वहीं से एक लिक्विड निकलता है जिसको हम स्क्रैप कहते हैं। और अगर ज़रा सा भी यह स्क्रैप किसी की आंखों में चला गया तो वह तुरंत ही अंधा भी हो सकता है। यही नहीं, इस पेड़ का जो फल है वो भी पकने पर सीधा बम की तरह ब्लास्ट होता है और जो इस फल के अंदर बीज होते हैं वह भी इस फल से 250 किलोमीटर प्रति घंटे की गोली जैसी रफ्तार से बाहर निकलते हैं और तुरंत ही किसी की भी जान ले सकते हैं। तो अगर आपको कहीं पर भी ऐसा पेड़ दिखे जिस पर ऐसा पंपकिन जैसा फ्रूट लगाओ तो तुरंत ही वहाँ से जितना तेज़ हो सके वहाँ से भाग जाइए। नंबर 4, Cerbera Odollam. यह पेड़ भी एक ऐसा पेड़ है जिसका हर एक हिस्सा पूरी तरह से जानलेवा होता है। हर एक हिस्से का मतलब बिल्कुल हर एक हिस्सा, चाहे इस पेड़ के तने की बात करें या इसकी डालियों की या फिर इसके फूल या फिर पत्तों की। साथ ही इसका फल भी उतना ही जानलेवा होता है जितना इस पेड़ का हर हिस्सा। यही वो पेड़ है जिसको हम suicide tree भी कहते हैं। इस पेड़ पर गोल गोल आकार का फल उगता है, लेकिन अगर कोई भी व्यक्ति इस फल को खा लेता है तो फल को तो छोड़िए, अगर इस पेड़ का कोई भी फूल या फिर उसका कोई भी पत्ता अगर किसी भी शरीर के अंदर चला जाता है तो तुरंत ही उस बंदे की हालत ख़राब होने लगती है। तभी उसकी हार्ट बीट अचानक से हाई होने लग जाती है और साथ ही उल्टी जैसा भी महसूस होता है। इस पेड़ की पहचान इसके फल के साथ लगे एक वाइट कलर के फूल के साथ होती है और साथ ही यह पेड़ सबसे ज़्यादा भारत और एशियन कंट्रीज़ में ही पाया जाता है। तो इसी वजह से जो भी शायद इस वीडियो को देख रहे हैं ज़्यादातर भारत और आसपास की कंट्रीज से ही होंगे, तो इस पेड़ से हम सभी को सबसे ज़्यादा बचने की ज़रूरत है। Number 3, the apple tree.
एप्पल जितना हमारी सेहत के लिए अच्छा है, उसका पेड़ उतना ही ज़्यादा जानलेवा। दरअसल सेब के पेड़ और उसके पत्तों से एक बड़ा ही भयानक रसायन निकलता है जो एक साइनाइड नाम का केमिकल कंपाउंड बनाता है, जो हमारे शरीर के लिए काफ़ी ज़्यादा जानलेवा हो सकता है। आपके मन में सवाल होगा कि अगर सेब का पेड़ इतना ज़्यादा खतरनाक होता है तो क्या सेब से कोई खतरा नहीं होता? तो सुनिए, खतरा सेब में तो नहीं, लेकिन सेब के बीज में ज़रूर होता है। हालांकि एक दो बीज से तो नहीं, लेकिन अगर हम एक साथ काफ़ी सारे सेब के बीज भी निकल जाते हैं तब शायद थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है, लेकिन कुछ ज़्यादा चिंता की बात नहीं, क्योंकि इतने ज़्यादा बीज कोई एक साथ खाएगा ही नहीं। Number 2, cherry tree. जी हाँ, चेरी का पेड़। ये वही पेड़ है जिसके फ्रूट को हम बड़े ही मज़े से स्वीट डिशेस पर लगाकर खाते हैं। दरअसल चेरी का पेड़ भी सेब के पेड़ की ही तरह एक जानलेवा साइनाइड नाम का रसायन निकालता है, जो हमारे शरीर के लिए काफ़ी ज़्यादा खतरनाक साबित हो सकता है। साथ ही सेब के पेड़ की पत्तों की तरह ही चेरी के पेड़ के पत्ते भी काफ़ी ज़्यादा जानलेवा होते हैं। तो इसी वजह से अगर आपको कभी चेरी का पेड़ भी दिखे तो जितना हो सके इस पेड़ से भी दूर चले जाना। Number 1, Manchineel tree. यह पेड़ फ्लोरिडा और कैरेबियन आइलैंड्स के आसपास पाया जाता है। यह पेड़ इतना खतरनाक है कि इसके इतने खतरनाक होने का Guinness Book of World Record में एक रिकॉर्ड भी दर्ज है। इस पेड़ के पत्ते काफ़ी ज़्यादा नुकीले होते हैं और साथ ही इस पेड़ पर एप्पल जैसे ही फल उगते हैं। यही नहीं, अगर कोई व्यक्ति बारिश के वक्त इस पेड़ के नीचे बैठ भी जाता है तो अगर पानी की एक बूंद भी इस पेड़ के पत्ते से टच होकर उस मनुष्य पर गिरती है तो उसी वक्त उस मनुष्य की जान भी जा सकती है। और इसी वजह से सरकार ने इस पेड़ पर do not touch का बोर्ड भी लगाया हुआ है। आपको इनमें से सबसे खतरनाक पेड़ कौन सा लगा और अगली वीडियो आपको किस टॉपिक पर चाहिए, नीचे कमेंट ज़रूर करना। अगर आपको ये वीडियो देखकर मज़ा आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों शेयर कीजिए और ऐसी ही मज़ेदार फैक्ट वाली वीडियोस हर रोज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर दबाना।